दोस्तों, अगर आपकी आंख में भी कुछ प्रॉब्लम है, आपको भी या आपके रिश्तेदार को मोतियाबिंद की शिकायत है, तो आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करके ऐसे ज़रूरतमंद भाइयों तक पहुँचाएँ। यहाँ पर आप लोगों को एक पोस्ट नज़र आ रहा होगा जो कि नेपाली में है। आप में से जो लोग नेपाली हैं तो इसको जो है पढ़ करके समझ सकते हैं। आप में से जो लोग नेपाली नहीं समझते हैं, ऐसे लोगों को यहाँ पर मैं इसको जो है बताना चाहूँगा। वो ये कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ जो डेट है ये 24, 25, 26 पूस बताया जा रहा है, यानी कि 9, 10 और 11 जनवरी 2024 को, जो कि दिन पड़ रहा है मंगल, बुध और जुमरात को पड़ रहा है। और इसका जो लोकेशन है जामिया सैयदना बिलाल भोकरहा नरसिंह दो सुनसरी नेपाल में। दोस्तों, यहाँ पर एक जो है शिविर लगने वाली है, तो वो शिविर में क्या होगा, अगर आपकी आंख में कोई प्रॉब्लम है, आपको जो है मोतियाबिंद की शिकायत है, आंख से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर आकर के अपना जो है चेकअप आप फ्री में करवा सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को औषधि, चश्मा, बेड निःशुल्क, यानी कि आप लोगों को दवाई, चश्मा, बेड, जो इसका जो जो भी इसका खर्च आएगा आप लोगों से वसूल नहीं किया जाएगा। आप लोगों का यहाँ पर जो है फ्री में इलाज किया जाएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि आप में से जो लोग आसपास से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो लोग आकर के जो है ट्रीटमेंट ज़रूर करवाएं। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता चलूँ, वो सीट जो है महदूद है, जो जल्दी करेंगे उसको जो है जल्दी से सर्विस मिलेगी। इसी तरह यहाँ पर मैं एक और बात कहना चाहूँगा ऐसे लोगों से जो कि इस वीडियो को दूर दराज से देख रहे हैं, तो अपने घर से निकलने से पहले यहाँ पर आप लोगों को तीन जो है मोबाइल नंबर नज़र आ रहा है, जो कि नेपाली मोबाइल नंबर है। मोबाइल नंबर पर आप लोग जो है बातचीत करने के बाद में ही अपने घर से निकलें। लगभग पाँच छः महीना पहले की बात है, सेम यही शिविर और जो है सेम लोकेशन में लगा था। तो उस वक्त क्या हुआ था कि लगभग जो है मेरे ख्याल से गोरखपुर की तरफ से कोई आदमी आया था, लेकिन क्या है कि वो जो है पहले दिन पहुंचने में कामयाब नहीं हुआ, दूसरे दिन पहुंचने की वजह से भीड़ ज़्यादा हो गई थी और सीट जो है पहले फुल हो चुकी थी, इसीलिए उसको जो है वापस जाना पड़ा। तो मैं ऐसे लोगों से कहना चाहूँगा जो कि इस वीडियो को दूर दराज से देख रहे हैं, घर से निकलने से पहले आप इस मोबाइल नंबर पर बात करके ज़रूर कंफर्म कर लें कि आप जो है फलां जगह से आ रहे हैं, आपका हो सकता है या नहीं हो सकता है। कंफर्म होने के बाद ही में आएँ, बिना कंफर्मेशन के आप दूर से न आएँ। ऐसा न हो कि सीट जो है बुक हो जाने की वजह से आपको वापस जाना पड़े। दोस्तों, ये जो शिविर किया जा रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं अल एहसान चैरिटेबल फाउंडेशन की तरफ से किया जा रहा है और इसका जो है यहाँ पर मेची आंखा अस्पताल, ये दोनों जो है आपस में मिल करके इस शिविर को कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को अल एहसान चैरिटेबल फाउंडेशन और मेची आंखा अस्पताल को भी धन्यवाद देना होगा, उनको thank you बोलना होगा। वो जो है बार बार आप लोगों के फ़ायदा के लिए इस तरह का शिविर करते हैं। तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इनके कामों में बरकत दे और इन दोनों को इसी तरह आम लोगों की खिदमत करने के लिए आइंदा भी मौका देता रहे, हम यही दुआ करते हैं। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज की तारीख 7 जनवरी 2024।
आज इतवार का दिन है, आज इतवार, कल सोमवार, परसों जो है परसों मंगल पड़ रहा है, परसों मंगल बुध जुमरात से ये जो है शिविर शुरू हो जाएगा। लोकेशन मैं आप लोगों को एक मरतबा फिर से बताता चलूँ, वो ये कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जामिया सैयदना बिलाल, ये जो है एक मदरसा है, जामिया सैयदना बिलाल, भोकराहा, नरसिंह दो, सुनसरी, नेपाल। लोकेशन आप लोग अच्छे से सेट कर लें, मेरे ख्याल से आप लोग इस नंबर पर कांटेक्ट करके आएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करें, हो सकता है कोई ज़रूरतमंद हो उसको जो इसकी ज़रूरत पड़ जाए।